Finally crypto market में एक तरह से बिटकॉइन का जो मूवमेंट है वो फिर से आया है और 41,500 डॉलर पे हम वापस आ चुके हैं। बढ़ रहे हैं मंथली क्लोजिंग की तरफ। इस मंथ की क्लोजिंग होने वाली है, पहला मंथ है 2024 का और बड़ी इंपॉर्टेंट है इस मंथ की क्लोजिंग। और स्टार्टिंग पंप से हुई 49,000 डॉलर तक जाते हैं, उसके बाद टू वीक्स, मिड के टू वीक्स क्या होते हैं, डंप होता है, गेम होता है, लिक्विडेशंस होते हैं। अब लास्ट वीक में क्या हो रहा है, फिर से गेम हो रहा है। और पंप, ये 26 तारीख का पंप, आज का पंप बता रहा है कि कहीं ना कहीं इस मंथ की क्लोजिंग हमको 43 44 के अराउंड मिल सकती है, जो कि एक्सपेक्टेड भी है। 43 44,000 डॉलर मिलनी चाहिए। बाकी मार्केट है, मार्केट में कुछ भी हो सकता है, ठीक है। मंथली क्लोजिंग का टाइम आ रहा है और साथ के साथ एफओएमसी की मीटिंग आ रही है। तो बिटकॉइन के इस पंप के साथ मार्केट में रौनक ज़रूर आई है, बहुत सारे कॉइन्स अच्छा जंप हो रहे हैं जो डिप में चले गए थे, ठीक है। तो 41,400 डॉलर का लेवल इसलिए भी आया क्योंकि कहीं ना कहीं शॉर्ट्स वालों को लिक्विडेट करना था। जो 39,800 या 40,000 पे शॉर्ट्स के पोजीशन लग रहे थे उनका सफाया कर दिया बिटकॉइन ने। 1400 डॉलर का पंप दिखा के 40,000 से 41,400 तक, 500 तक लेवल आ चुके हैं। और अभी कहीं ना कहीं नया हाई लगने की तैयारी है, ठीक है। और एक और हम देख रहे हैं इस टाइम पे, तो बिटकॉइन कहीं ना कहीं 41,500 तोड़ने की तैयारी में दिख रहा है और इसके बाद हो सकता है कि 42,000 का लेवल भी देखने को मिल जाए। लेकिन अभी क्लोजिंग में पाँच दिन बाकी हैं तो गेम होगा, पंप डंप रहेगा, उसका आपको थोड़ा सा अलर्ट रहना पड़ेगा। तो ये करंट लेवल हैं इस टाइम पे बिटकॉइन के और बिल्कुल 41,500 का हाई लग चुका है, 41,513 ये इस टाइम पे नया हाई काफ़ी दिन का, ठीक है, जब से हम नीचे गिरे हैं तो 42 43 से गिरे थे तो 42,000 डॉलर की तैयारी में बिटकॉइन कहीं ना कहीं देखने को इस टाइम पे हमको मिल रहा है। तो सबसे पहले बात करेंगे हमारे Telegram Channel की। अगर आपने हमारा Telegram Channel ज्वाइन किया है, चाहे Oyeee Rahul का हो चाहे कुछ न्यू फॉर यू का हो, दो टेलीग्राम चैनल्स हैं अपने ऑफिशियल, ठीक है, और दोनों के लिंक्स आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे, आप दोनों को ज्वाइन कर सकते हैं। इसके साथ साथ आपको वहाँ पे फुल इन्फॉर्मेशन, अगर आप प्रीमियम को ज्वाइन करना चाहते हैं तो प्रीमियम भी आप ले सकते हैं, ठीक है। वहाँ पे आपको स्पॉट एंड फ्यूचर के जो ट्रेड्स हैं वो प्रोवाइड किए जाते हैं, ठीक है। तो उसकी सारी डिटेल आपको Telegram Channel पे मिलेगी, तो अगर आप ज्वाइन करना चाहते हैं तो कर सकते हैं, ठीक है। और Telegram Channel फ्री है, जो दो लिंक्स आपको डिस्क्रिप्शन मिलेंगे आप उनको ज्वाइन कीजिए, बाकी डिटेल्स आपको Telegram Channel पे मिलेंगे। अगर आप इंटरेस्टेड हैं स्पॉट एंड फ्यूचर ट्रेड के लिए तो डेफिनेटली आप प्रीमियम को ज्वाइन कर सकते हैं। तो सबसे पहला अपडेट आ रहा है पोलोनिक्स एक्सचेंज की तरफ से, एक नई लिस्टिंग बेक की होती हुई बेकरी स्वैप की। बेक नो डाउट पिछले कुछ टाइम में अच्छा मूवमेंट बेक ने करके दिखाया है और एक नई लिस्टिंग काफ़ी टाइम के बाद, क्योंकि एक ओल्ड cryptocurrency है मार्केट में काफ़ी टाइम से, और पोलोनिक्स इसको अब लिस्ट कर रहा है ना। तो deposit open on 26 January and यहाँ पे फुल ट्रेडिंग भी इनेबल हो जाएगी 26 जनवरी से। तो ये एक नई लिस्टिंग होती हुई बेक की पोलोनिक्स एक्सचेंज के ऊपर। मार्केट के बड़े बड़े प्लेयर्स बिटकॉइन के साथ अच्छा खासा गेम कर दिया है दो हफ्ते के अंदर। ग्रे स्केल का नाम सबसे ऊपर है, bitcoin ETF, grey scale bitcoin ETF outflow exceed 4.6 billion dollar less than half an hour ago 9995, 9995 bitcoin फिर से ट्रांसफ़र किए हैं। तो कंटिन्यू मूवमेंट चल रहा है, 1,13,000 बिटकॉइन मूव कर चुका है पिछले टू वीक्स के अंदर। ये अगर आप नंबर देखोगे, और रुकने का नाम नहीं ले, ले रहा है, ठीक है। और इसी बीच थोड़ा सा पंप भी मार्केट में आया है, शॉर्ट्स के लिक्विडेशन भी हुए हैं। तो बिल्कुल हर घंटे कुछ घंटों में बिटकॉइन निकल रहे हैं, धड़ल्ले से बिटकॉइन निकल रहे हैं ग्रे स्केल की तरफ से। नौ हज़ार नौ सौ पचानवे निकले, एक लाख तेरह हज़ार हो चुके हैं टोटल, और पाँच लाख दो हज़ार की अब होल्डिंग है। जो पाँच लाख पैंसठ तक चल रहे थे वो पाँच लाख दो हज़ार तक आ चुके हैं। अभी भी बीस बिलियन डॉलर के बिटकॉइन होल्ड करता है पाँच लाख, जो कि इतना बड़ा और ह्यूज नंबर है ग्रे स्केल का। नेक्स्ट अपडेट आ रहा है एक इवेंट को लेके, blockchain life 2024 forum. Join 8000 plus attendees at the crypto event of the year. और ये क्रिप्टो इवेंट है ब्लॉकचेन लाइफ 2024, 2024 का पहला इवेंट कह लीजिए। बहुत सारे इवेंट हम देखते आए हैं, देखे देखते रहेंगे आगे भी, है ना। तो बिल्कुल 15 से 16 अप्रैल, जब बिटकॉइन की हाल्विंग वाला मंथ है, अप्रैल के अंदर, 15 से 16 अप्रैल के अंदर ये इवेंट होने वाला है ब्लॉकचेन लाइफ 2024। बहुत सारे प्रोजेक्ट्स, एक्सचेंजेस यहाँ पे आपको पार्टिसिपेट करते हुए दिखेंगे। नेक्स्ट अपडेट आ रहा है यहाँ पे एक इम्पॉर्टेंट अपडेट और हांगकांग रेगुलेटर्स की तरफ से फ्लॉकी इनू और टोकन फाई को लेके वार्न कर रहे हैं। Hong Kong regulator warn that Floki and TokenFi staking program are suspicious investment product and have not been authorised. तो जो इनका स्टेकिंग प्रोग्राम अभी रिसेंटली फ्लॉकी इन्होंने लॉन्च किया था, उसको कहीं ना कहीं सस्पिशियस इन्वेस्टमेंट प्रोडक्ट बताया और ये भी बताया कि हैव नॉट बीन ऑथराइज्ड।
ये कुछ फ्लॉकी इनू और टोकन फाई को लेके अपडेट। नेक्स्ट अपडेट है Binance यूएस की तरफ से। Binance US ban from serving trader in Florida and Alaska. तो Binance यूएस को एक तरह से बैन किया गया है कि वो ट्रेडर्स को सर्विस नहीं दे सकते, कहाँ पे, फ्लोरिडा के अंदर और अलास्का के अंदर। नेक्स्ट अपडेट है अपहोल्ड की तरफ से। Uphold relist nine altcoin in Canada including Shiba Inu, Cardano, Dogecoin and other. Nine crypto coins की रीलिस्टिंग और shiba inu भी कनाडा फिर से लिस्ट हो रहा है अपहोल्ड पे। नेक्स्ट अपडेट है H T X Huobi Global की तरफ से। कल ऑल्ट आया था Binance के ऊपर और कल 27 जनवरी को आ जाएगा किसके ऊपर, एच टी एक्स के ऊपर। ऑल्ट लेयर ऑल्ट की लिस्टिंग अनाउंसमेंट कर दिया है एच टी एक्स ने। नेक्स्ट अपडेट आ रहा है एक्स आर पी को लेके और ये आ रहा है जिमिनी एक्सचेंज की तरफ से। We are excited to list X R P G U S D perpetual contract on Gemini Foundation. यानी जेमिनी ने एक तरह से एक नया पेयर एक्स आर पी का जी यू एस डी के अंदर लिस्ट किया अपने प्लेटफॉर्म। नेक्स्ट है यहाँ पे 27 जनवरी को लेके अपडेट और 27 जनवरी कल है और कल दो टोकन अनलॉक होने वाले हैं। इस वीक के आखिरी दो टोकन की अनलॉकिंग होने वाली है। इसके बाद नेक्स्ट वीक जो अनलॉकिंग रहेंगी वो हम डिस्कस करेंगे, लेकिन 27 जनवरी को कौन से टोकन अनलॉक होंगे। रोनिन होगा 37 मिलियन टोकन 86 मिलियन डॉलर के, और उसके साथ साथ यहाँ पे होगा एक्सलर ए एक्सएल कितने हैं, ये भी 25 मिलियन टोकन है 23 मिलियन डॉलर के। तो ये अनलॉकिंग होने वाली है कल की डेट में। तो आज की इस वीडियो को करेंगे यहीं पे एंड। किसी भी क्रिप्टो में अगर आप इन्वेस्ट कर रहे हैं हमेशा अपनी रिसर्च करें, बिना रिसर्च के कोई भी कोई भी क्रिप्टो परचेज ना करें। तो मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।